अभी हम मौजूद हैं विभूतिपुर प्रखंड में और मैं आपको बताना चाहूँगा यहाँ पे जो है विभूतिपुर अ, रसोईया फ्रंट के जो हैं जितने भी अ, रसोईया हैं वो लोग आपस में मीटिंग कर रहे हैं यहाँ पे अ, विभिन्न मांगों को लेकर, जिसमें मैं आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ पे अ, जिला के अध्यक्ष हैं, इनसे जानते हैं, देख सकते हैं यहाँ पे कैमरामैन से कहेंगे थोड़ा अ, दिखाएंगे सारे रसोईया वगैरह जो हैं यहाँ पे आए हैं और ये मीटिंग कर रहे हैं आपस में कि अ, किस तरह से जो है अ, एक बृहत पैमाने पे अ, जिला स्तर या राज्य स्तर पे हो एक अ, तैयारी कर रहे हैं आंदोलन की, जिससे कि रसोइयों की जो मांगे हैं विभिन्न मांग, वो मांग पूरी हो जाए।
अध्यक्ष है।
हमारे साथ अध्यक्ष हैं, इनसे जानना चाहेंगे कि आखिर आप लोगों की मांग क्या है।
हम लोग को कम से कम बारह महीना का मानदेय मिलना चाहिए दस हज़ार रुपये। और रिटायर होने पर रिटायरमेंट मिलना चाहिए कम से कम पाँच लाख रुपया जो है, और पेंशन लागू होना चाहिए। अगर ये हमारी मांग अगर ये फरवरी तक अगर सरकार नहीं सुनती है तो चौदह मार्च से हम लोग अनिश्चित कालीन हड़ताल पर चले जाएँगे। और आने वाला विधान चुनाव हो, विधानसभा चुनाव हो या लोकसभा चुनाव हो, उसमें हम लोग वोट का बहिष्कार करेंगे, काला पट्टी बांध करके, और नोटा का प्रयोग करेंगे जो है, किसी पार्टी वाले को वोट नहीं दिलवाएंगे। और पूरे राज्य में मैं दावा करता हूं जे एक भी रसोईया जो है किसी पार्टी वाले को वोट नहीं देंगे, करेंगे।
मतलब आप लोगों का जो है मानदेय अभी फिलहाल वर्तमान में कितना है?
साढ़े सोलह सौ जो है, सोलह सौ पचास रुपया।
देख सकते हैं 1650 रुपया है जो अ, न्यूनतम मजदूरी कह सकते हैं, उससे भी कम है, क्योंकि हाई कोर्ट के द्वारा जो है न्यूनतम मजदूरी जो है सात हजार रुपया ऐसा मतलब हुआ था। ये सही है क्या?
एकदम सही है सर।
कोर्ट का क्या आदेश था?
कोर्ट का आदेश सात हजार रुपया कम से कम मानदेय मिलना चाहिए।
मिलना चाहिए उसी के लिए आप मतलब अभी फिलहाल जो मीटिंग कर रहे हैं और आंदोलन की जो तैयारी कर रहे हैं, ये अ, बृहत पैमाने पर कब करने वाले हैं?
जी। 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 फिर अगले रविवार को भी करेंगे इसी जगह, और चौदह मार्च तक इंतजार करेंगे। दस मार्च तक हम लोग अगर सरकार मान जाती है तो ठीक है, हम लोग अनिश्चितकालीन हड़ताल पर नहीं जाएंगे। अगर नहीं मानेंगे तब हम लोग चौदह मार्च से अनिश्चितकालीन हड़ताल पर चले जाएंगे।
और हम लोग प्रधानमंत्री कार्यालय को भी चिट्ठी भेज
और प्रधानमंत्री कार्यालय भी चिट्ठी जो है भेजे हुए हैं।
सभी रसोईया का आवेदन।
और एक तारीख को जो है क्या नाम है मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव और नहीं नहीं ये अपने समस्तीपुर जिला का जो सांसद है नहीं,
नित्यानंद राय जो है, आलोक कुमार मेहता।
आलोक कुमार मेहता को आवेदन दिए हैं एक तारीख को।
बताना चाहेंगे आपको विभिन्न मांगों को लेकर जो है रसोईया फ्रंट जो है वो आंदोलन करने वाली है। उनकी जो न्यूनतम मानदेय होना चाहिए, सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अनुसार सात हज़ार फिक्स हो गया है कि मानदेय न्यूनतम उतनी होनी चाहिए, लेकिन उनको नहीं मिल रहा है, जिसके कारण जो है रसोइयों में असंतुष्टि का जो है यानी असंतोष व्याप्त है, जिसके कारण जो है ये लोग जो है नए और बृहत पैमाने पे जो है करने वाले हैं। एक्सप्रेस।